ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल jiwan jine ki kla में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं महापुराण के अनुसार कौन से वो लोग होते हैं जिनसे दोस्ती कभी भी नहीं करनी चाहिए। यानी कि कुछ लोगों का ऐसा नेचर होता है जिनसे कि आपको दोस्ती नहीं करनी चाहिए, नहीं तो आपका और आपके कुल का नाश हो जाता है। देवी भागवत एक महापुराण है जो कि माँ दुर्गा पर आधारित है। इस ग्रंथ में देवी भगवती का जिक्र किया गया है और देवी के सभी अवतारों के बारे में बताया गया है। इस महापुराण में ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जिनसे दूर रहने में ही भलाई होती है। जी हाँ, इन लोगों से दोस्ती करने से जीवन में हर वक्त परेशानियां और दुख ही आते रहते हैं, इसीलिए आपको ये जानना बेहद जरूरी है। आइए जानते हैं कौन से वो लोग होते हैं। सबसे पहले तो लालची लोग। जिन लोगों के अंदर लालच भरा होता है ऐसे लोग भरोसे के काबिल नहीं होते हैं और इन लोगों से दोस्ती करना या रिश्ता निभाने से आपको ही नुकसान पहुंचता है समय समय पर। लालची लोग हर समय केवल अपने बारे में ही सोचते हैं, ये इनकी पहचान होती है और लालच के कारण ये आपको कभी भी धोखा भी दे सकते हैं, जैसे ही वैसी परिस्थिति उत्पन्न होगी तो। इसीलिए आप ऐसे लोगों से जितना हो सके उतना दूर रहें तो बेहतर है। दूसरों से जलने वाले लोग। कई ऐसे मनुष्य होते हैं जो कि औरों की कामयाबी से जलते हैं और अन्य लोगों को नीचा दिखाने के लिए किसी भी हद तक चले जाते हैं। अगर आपके जीवन से भी ऐसे लोग जुड़े हुए हैं तो आप उन लोगों से दूरी बना लें, क्योंकि इस तरह के लोग आपके कामयाब होने पर आपकी खुशी में शामिल होने की जगह पर आपके प्रति जलन या फिर द्वेष की भावना रखते हैं। इसके अलावा औरों के दुख में सुखी होने वाले लोग। जी हाँ, हर किसी के जीवन में दुख चलता रहता है और दुख का समय काफ़ी कष्टदायक होता है सभी के लिए इक्वली। अक्सर लोग अपने दुख के समय में ऐसे लोगों का साथ ढूंढते हैं जो कि उनकी मदद कर सकें, लेकिन कई ऐसे लोग भी होते हैं जो कि आपकी मदद करने की जगह पर आपके दुख से खुश होते हैं और आपको परेशानियों में घिरा देखकर उनको अच्छा लगता है। इस तरह के लोग आपकी मदद न करने के सौ बहाने खोज लेते हैं। इसीलिए अगर आपके जीवन में भी ऐसे लोग हैं जो कि बुरे समय में आपका साथ देने की जगह पर आप पर हंसते हैं तो आप ऐसे लोगों से दूरी बना लें, इसी में बेहतरी है। इसके अलावा औरतों का सम्मान न करने वाले लोग। जी हाँ, जो लोग औरतों का सम्मान नहीं करते हैं और स्त्री के साथ बुरा व्यवहार करते हैं, ऐसे व्यक्तियों के साथ रहना उत्तम नहीं होता है और इन लोगों के साथ रहने से आपके चरित्र पर भी फर्क पड़ता है। इसीलिए इस प्रकार के लोगों से दोस्ती करने से बचना आपके लिए बेहतर है। इसके अलावा छल कपट करने वाले लोग, छल कपट करने वाले लोग बेहद ही तेज होते हैं और ऐसे लोग आपको हानि पहुंचा सकते हैं। कपटी लोगों का मन हमेशा बुरे विचारों से ही भरा रहता है और ये लोग किसी के साथ भी बुरा करने से पहले थोड़ी सी हिचक भी नहीं लेते हैं। इस तरह के लोग भरोसा करने लायक नहीं होते हैं और चालाकी वो कब किस पर करें इसकी कोई गारंटी नहीं होती है, तो ऐसे लोगों से दूरी ही बेहतर है। इसके अलावा अहंकारी लोग, जी हाँ, अहंकारी लोग अपने सामने हर किसी को छोटा ही मानते हैं और अपने अहंकार के आगे किसी की भी सुनते नहीं हैं। अहंकारी लोग अपनी गलतियां स्वीकार नहीं करते हैं और सदा अपनी बात को ही ऊपर रखते हैं। इसीलिए आप ऐसे लोगों से दूरी बना करके रहें तो ही आपकी भलाई है और आपका जीवन बेहतर हो सकता है। कुछ बातें और ध्यान देने लायक, इससे भी महत्वपूर्ण ये है कि अगर इनमें से कोई भी एक कमी हमारे अंदर है तो हमें सबसे पहले खुद को भी उसके अकॉर्डिंग ढालना चाहिए कि ये कमियां दूर करनी चाहिए, क्योंकि जब हम किसी के साथ नहीं पसंद करते तो डेफिनेटली हमारी भी ये आदतें किसी को पसंद नहीं आ सकती हैं। तो जीवन को अगर सही ट्रैक से जीना है, सिंपली खुशनुमा माहौल में जीना है, तो ये गुण है, ये गुण है, इन अवगुणों को छोड़ देना ही। इन अवगुणों को छोड़ देंगे खुद गुणवान बन जाएंगे। ठीक वैसे ही अगर इस प्रकार के लोग, इस मानसिकता के लोग आपके आसपास हैं तो उनसे आपका कभी ना कभी अहित हो जाएगा, क्योंकि जैसे बिच्छू की प्रवृत्ति होती है कि वो डंक मारेगा, सांप का एक स्वाभाविक नेचर है, प्राकृतिक नेचर है कि डसता है, काटता है। ठीक वैसे ही जो आपके मुंह पर बुराई करता है, आपके मुंह पर इन द सेंस कि किसी और की बुराई आपके मुंह पर कर रहा है आपके सामने, तो वो डेफिनेटली दूसरे के पास जाएगा तो आपकी भी बुराई करेगा कहीं ना कहीं बैठ करके। तो ऐसे लोगों से हमेशा दूरी बना करके रखनी चाहिए। अब दूरी बनाने में एक बात है, हो सकता है मैं भी कह सकते हैं कि बहुत क्लोज के रिश्तेदार हैं, दूरी नहीं बनाई जा सकती है, रोज़ का देखना है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप आ, बहुत ज़्यादा क्लोजनेस रखें और दूरी इन द सेंस कि आपको लड़ाई करनी है। हाय हेलो कभी हो गया वो बात अलग है, लेकिन एक निकटता होती है कि आप मैक्सिमम टाइम किन्हीं लोगों के बीच में बैठ करके गुजारते हैं, तो ऐसे लोगों के बीच में वो समय अपना नहीं गुजारना चाहिए, मैक्सिमम समय नहीं गुजारना चाहिए। कभी बात होनी पड़ गई, ज़रूरत पड़ गई, बोल लिए, इससे कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं है, ज़रूरी है, लेकिन कभी भी उनके साथ को इतना वैल्यू न दे दें कि आपका पूरा समय उनके साथ गुजरने लगे, नहीं तो आपकी मुसीबतें बढ़ती चली जाएंगी। यह आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।